कि हैं अब इस तरह के हैंडल बार कैप को आप कैसे चेंज कर सकते हैं जैसा कि इसमें आप देखने हैं कि इसका हैंडल बार का टूड़ गया है तो इसे हम रिप्लेस करके नियू कैसे लगा सकते हैं तो वह मैं आपको बताऊंगा एक्चुली किसी किसी में यह मेटल का आता है स्कूरू से जुड़ा रहता है तो उसको चेंज करने का अलग में तरह वह जली तूटता भी नहीं है बट इस कंडिशन में यह प्लास्टिक है करें चाए तो कैसे चेंज करेंगे मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले टुटा हुआ पोर्सन है जो हाप टूट जाता यहाप देखींगा जो हाप इतना हो शकता वह एक अंदर ही रहा जाता है तो सब्सक्टिकाल आफ्को निकालना पड़ेगा तो हम निकालें गो ंगे उ यूज कर सकते हैं नोस प्लेयर तो यह हमारा जो पॉर्शन निकल गया है नेक्स्ट क्या कि यह आपका जो न्यू वाला कैप है जो आपने इस प्लेयर कैप लिया है उस पे थोड़ा सा आप इस तरह का कुछ भी एडेसिव रवर बेस्ट एडेसिव हलका सा लगाई ज्यादा लाघाने का जोतनी है हलका सही जो पॉइंड च has four points जो निकल निकला हुआ है ओके यह पोर पॉइंट्स फोलगा थे से क्या होगा कि आपका यह अंदर जाने में भी इसी होगा और प्लस वह बहर आपका लूज नहीं कभी कभी क्या होता है यह लूज हो जाता है तो बहार निकाल जाता तो वह होल्ड करके रखेगा आपको इसको अंदर डाल जीजिए इस तरह से प्लास्टिक हैमर या कोई इस तरह का ऊड्ड लेकर के इसको आप टैप कीजिए आपका करेक्ट पोड चला गया यह तो यह आपका रेडी हो गया एक्छली यहां पे जो रबर था था असा डैमेज हो गया एक्छली मुझे यह हैंडल बार भी चेंज करना था यह तो आपने इस वीडियो में देखा कि कितना इजी है इस तरह का कैप चेंज करना और यह जादा नहीं यह जो सेट आता है यह सीनियर का है यह सीनियर अच्छा है प्लास्टिक का पार्ट से सब जोड़ाता है रबड का पार्ट से सब सेनियर का है तो वह सेट जस्ट ट्वेंट रूपीज का है मद्ध परपीस 14 रूपीस बहुत चीप है और आप विदिन टू-3 मिनट्स में आप खुद से इसको निकाल के चेंज क कर सकते हैं कि तो मैं होप करता हूं यह वीडियो आपको छोटा है लेकिन फिर भी अच्छा लगा होगा थैंक्स पर वाचिंग प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें